हेलो फ्रेंड्स, टेस्ट वाला के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज हमारी ये प्रीलिम्स 2023 के लिए क्लास रहेगी। इस प्रीलिम्स के लिए जो काफ़ी मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक है उनकी एक सीरीज़ शुरू करने जा रहे हैं। आज का हमारा टॉपिक रहेगा पुनर्जागरण की जितनी भी संस्थाएँ थी उनके बारे में आज हम देखने वाले हैं। यहाँ से आपका एक क्वेश्चन ज़रूर आता है, पिछले दो या तीन बार से आप देखेंगे तो 2022 के प्रीलिम्स एग्जाम में यहाँ से दो से तीन क्वेश्चन आपको देखने को मिले थे। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है और यहाँ से ये क्वेश्चन आपका बनता ही बनता है और इसमें ज़्यादा आपको कुछ करने की भी आवश्यकता नहीं है। केवल आपको जो संस्थाएं थी उनके जो संस्थापक थे उनके नाम, किस वर्ष में उनकी स्थापना हुई थी और किस जगह पे उनकी स्थापना हुई थी, इस तरीके के ही आपसे यहाँ से फैक्ट पूछे जाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले हमारा सबसे पहली संस्था है हमारी ब्रह्म समाज। तो ब्रह्म समाज की स्थापना राजा राममोहन राय के द्वारा की गई थी, ये आप सभी को पता होगा। 1828 में कलकत्ता में इसकी स्थापना की गई थी। इससे पहले इन्होंने आत्मीय सभा की स्थापना की थी, वह 1814 से 15 के बीच में की थी। इसी के साथ में ब्रह्म समाज 1866 में दो भागों में यह बट गई थी, क्योंकि उनकी मृत्यु हो गई थी, राजा राममोहन राय जी की मृत्यु हो गई थी 1833 में ब्रिस्टल में। उसके बाद जो देवेंद्र नाथ टैगोर थे उन्होंने अपनी तत्वबोधिनी सभा का इसके साथ विलय करके ब्रह्म समाज को आगे बढ़ाया। परंतु 1866 में ब्रह्म समाज के दो भाग हो गए थे। एक था आपका भारतीय ब्रह्म समाज, यह केशव चंद्र सेन के द्वारा इसका संचालन किया गया। दूसरा था आपका आदि ब्रह्म समाज, जो देवेंद्र नाथ टैगोर के द्वारा इसका संचालन किया गया। ये आपसे एक बार क्वेश्चन यहाँ से पूछा जा चुका है, 2000 शायद 2020 के प्रीलिम से आपसे ये क्वेश्चन यहाँ से आया था। तो ये आपका ब्रह्म समाज हो जाएगा। इसके बाद है आपका प्रार्थना समाज। प्रार्थना समाज की स्थापना अठारह सौ सड़सठ में बम्बई में की गई थी। महादेव गोविंद रानाडे, आत्मरंग पांडुरंग और गोपाल बेड़ारकर, ये तीन इसके जो मुख्य सदस्य थे, इन्होंने इसकी स्थापना की थी। इनको प्रेरणा दी थी केशव चंद्र सेन के द्वारा। तो वैसे इसमें महादेव गोविंद रानाडे का नाम सबसे मुख्य आता है, जो इस संस्थापक हैं। तो अगर आपको ऑप्शन में महादेव गोविंद रानाडे ही पूछा जाएगा, आपको याद रखने के लिए आप इसको ऐसे याद रख सकते हैं कि राणा ने महादेव की प्रार्थना अठारह सौ सड़सठ से कर रहा है। तो ये महादेव गोविंद रानाडे हो गए, प्रार्थना समाज हो गया और अठारह सौ सड़सठ इसकी स्थापना वर्ष हो गई। तो इस तरीके से भी आप इनको जो जितने भी संस्थाएं हैं उनको आप अपने हिसाब से ट्रिक बना के याद कर सकते हैं। नेक्स्ट है आपका सत्यशोधक समाज। सत्यशोधक समाज यह 1873 में स्थापित हुआ था, महाराष्ट्र में इसकी स्थापना हुई थी। इसके संस्थापक थे महात्मा ज्योतिबा फुले। उनकी पत्नी सावित्रीबाई फुले के साथ मिलकर इन्होंने इस संस्थान की स्थापना की थी। सत्यशोधक समाज में दलित उत्थान, बालिका विद्यालयों की स्थापना, स्त्रियों का उत्थान, इस तरीके के इनके द्वारा कार्य किए गए थे। इसके बाद है आपका आर्य समाज। आर्य समाज की स्थापना 1875 में बम्बई में की गई थी। इसके संस्थापक थे दयानंद सरस्वती। इनको जो इनका मूल नाम है वह मूल शंकर है, आपसे पूछा जा सकता है। इनका जन्म गुजरात में हुआ था तथा इनके द्वारा जो प्रसिद्ध ग्रंथ लिखा गया है वह सत्यार्थ प्रकाश है। एक इनका नारा भी काफ़ी ज़्यादा फेमस है, वेदों की ओर लौटो। तथा साथ ही साथ इन्होंने आर्य समाज में एक शुद्धि आंदोलन भी चलाया था, जो आ, मतलब जो हिंदू धर्म परिवर्तन करके दूसरे धर्मों में चले गए थे उन्हें पुनः हिंदू धर्म में प्रवेश दिलाने के लिए इन्होंने ये शुद्धि आंदोलन चलाया था। यहीं पे आप याद रख सकते हैं दयानंद सरस्वती हैं, इनका एक कोटेशन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये काफ़ी ज़्यादा चर्चित रहता है। इसमें उन्होंने कहा था कि बुरे से बुरा देसी राज्य अच्छे से अच्छे विदेशी राज्य से बेहतर है। तो इस तरीके से ये एक दो पॉइंट है जो आप याद रखिएगा। इसके बाद है आपका थियोसोफिकल सोसाइटी। देखिए थियोसोफिकल सोसाइटी, इसकी स्थापना 1875 में न्यूयॉर्क में मैडम ब्लावस्की और कर्नल अल्काट के द्वारा की गई थी। ये मैडम ब्लावस्की जो है वो रूसी थी तथा कर्नल अल्काट जो थे वो अमेरिकी थे। ठीक है, इसके बाद यही संस्थान जो भारत में स्थापित हुआ 1886 में हुआ, ये अडियार महाराष्ट्र का अडियार जगह थी, वहाँ पे हुआ था तथा इसकी संस्थापक बनी थी एनी बेसेंट। नेक्स्ट देखते हैं नारायण धर्म परिपालन योगम। नारायण धर्म परिपालन योगम, इसकी संस्थापना 1903 में की गई थी। इसके संस्थापक थे नारायण गुरु। इन्होंने एक नारा दिया था, एक धर्म एक जाति एक भगवान का। ठीक है, इसके बाद है आपका बहिष्कृत हितकारिणी। बहिष्कृत हितकारिणी सभा, इसकी स्थापना 1924 में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के द्वारा की गई थी। हरिजनों के अधिकारों से संबंधित यह सभा थी। यहाँ पे आप एक पॉइंट और याद रखिएगा कि जो हरिजन सेवक संघ है इसकी स्थापना महात्मा गांधी के द्वारा की गई है तथा हरिजन शब्द भी महात्मा गांधी के द्वारा दिया गया था। हरिजन सेवक संघ की स्थापना महात्मा गांधी ने आपके ग्वालियर में की थी। ठीक है, इसके बाद है आपका आत्मसम्मान आंदोलन। आत्मसम्मान आंदोलन, इसकी स्थापना 1917 में रामास्वामी नायर तथा पी त्यागराज के द्वारा की गई थी। यह दक्षिण भारत में चलाया गया एक बहुत बड़ा आंदोलन था। इसके बाद है आपका भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी। भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी, इसकी स्थापना 1925 में एम एन राय के द्वारा कानपुर में की गई थी। इसके बाद है आपका All India Trade Union Congress 1920 में लाला लाजपत राय इसके अध्यक्ष बनाए गए थे। इसकी स्थापना 1920 में बम्बई में की गई थी। ठीक है, जो इसका पहला सम्मेलन हुआ था यह 1920 में ही हुआ था। इसमें लाला लाजपत राय इसके अध्यक्ष बने थे। इसके बाद है आपका इंटक, भारतीय राष्ट्रीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस, इसकी स्थापना 1947 में की गई थी तथा इसके जो अध्यक्ष थे पहले वह सरदार पटेल थे। ठीक है, इसके बाद आपका ये आपके लगभग जो महत्वपूर्ण जितने भी आपके सभाएं थी उनकी मैंने यहाँ पे आपको बता दिया है। इसके अलावा कुछ अन्य जो संस्थाएं हैं वह आप याद रखिएगा। इसमें से क्या है, आपको केवल उनके स्थापना वर्ष और संस्थापक याद रखिएगा। जैसे कि एशियाटिक सोसाइटी सत्रह सौ चौरासी में विलियम जोन्स, जो मुख्य मुख्य हैं वही आप पढ़ लीजिएगा, बाकी आप छोड़ सकते हैं। जैसे आत्मीय सभा इंपॉर्टेंट है अठारह सौ पंद्रह में राजा राम मोहन राय, ये मैंने बता दिया था आपको। वेदांत कॉलेज ये भी राजा राममोहन राय के द्वारा स्थापित किया गया था। यहाँ पे एक आपका युवा बंगाल आंदोलन, यह है 1826 में हेनरी विलियम डेरोजियो के द्वारा किया गया था। इसको यंग बंगाल मूवमेंट भी कहा जाता है, ये भी आपको इंपॉर्टेंट रहेगा, इसको आप याद रखिएगा। ब्रह्म समाज ये आपको बता दिया मैंने। तत्वबोधिनी समाज ये अठारह सौ उनतालीस में देवेंद्रनाथ टैगोर। ब्रिटिश सार्वजनिक सभा 1843 दादा भाई नौरोजी। इसके बाद यहाँ से आप याद रख सकते हैं आपका रहनुमाई माजदायान सभा अठारह सौ इक्यावन दादा भाई नौरोजी ने, ठीक है। इसके बाद आपका नेक्स्ट है प्रार्थना समाज, ये हो गया आपका। वेद समाज सड़सठ में केशव चंद्र सेन। सत्यशोधक समाज ज्योतिबा फूले, ये आपका हो गया। Aligarh Mohammedan Anglo Oriental College, ये 1875 में सर सैयद अहमद खां के द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। इंडियन लीग ये 1875 में शिशिर कुमार घोष के द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। इसके अब बाद आप याद रख सकते हैं इंडियन एसोसिएशन 1876 में आनंद मोहन बोस और सुरेंद्र नाथ बनर्जी ने इसकी स्थापना की थी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, ये आपको आगे हम एक पूरा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जो टॉपिक रहेगा उसमें पढ़ा देंगे। बॉम्बे प्रेसिडेंसी एसोसिएशन अठारह सौ पचासी फिरोज शाह मेहता, तेलंग तथा तैयब जी के द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। इसके बाद आप याद रख सकते हैं इसमें से शारदा सदन अठारह सौ नवासी रामाबाई के द्वारा। अभिनव भारत संस्था 1904 विनायक दामोदर सावरकर, ये जब आपके जो क्रांतिकारी आएंगे वहाँ पे हम इसको देख लेंगे। सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी 1905 गोपाल कृष्ण गोखले के द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। मुस्लिम लीग 1906 आगा खां और सलीमुल्ला खां। अनुशीलन समिति 1907 बारिंद्र घोष और भूपेंद्र दत्त। इसके बाद ये जितने भी हैं आपके, ये अधिकतर आपके जो क्रांतिकारी आंदोलन से संबंधित हैं, तो ये हम वहाँ पे पढ़ लेंगे। जब क्रांतिकारी आंदोलनों को पढ़ेंगे तो वहाँ पे ये सारे आपके कवर हो जाएंगे। फिर भी आप एक बार इनको पढ़ लीजिएगा, किसने इसकी स्थापना की थी वो याद रखिएगा, ठीक है। प्री की जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की एक हम सीरीज चला रहे हैं, आगे हम इसको डे वाइज चलाएंगे और आपका जितने भी आपकी दसों यूनिट हैं उनको कवर करने की कोशिश करेंगे। फिलहाल हम जो भी मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक रहेंगे उनको अभी हम शुरुआत में वही कराएंगे आपको। अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगता है तो आप वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ वीडियो को शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।